Hello friends.
हेलो बच्चों, कैसे हैं? आज के वीडियो में हम आपके चैप्टर थ्री की first exercise exercise 3.1 complete करेंगे। पिछले वीडियोस में हमने फैक्टर एंड मल्टीप्लिकेशन पढ़े थे। आज देखते हैं इसी बेसिस पे जो क्वेश्चंस हैं उनको। पहला क्वेश्चन क्या है? Write all the factors of the following numbers. A से लेके ई तक कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, इनके factors निकाल निकालने हैं। चलिए देखते हैं पहला क्या है। 24 24 का फैक्टर क्या करेंगे? सबसे पहला फैक्टर आपने पढ़ा था कि वन तो होता ही है, वन से सारे नंबर डिवाइड होते हैं। तो फर्स्ट क्या हो गया? One multiply by twenty four. फिर 24 किससे डिवाइड होता है? टू से होता है। तो 24 equals to two multiply by twelve. Next number क्या होगा? थ्री। थ्री से भी डिवाइड होता है 24। 24 equals to three multiply by eight. Next four, four से होता है, yes, four multiply by six. Next number हमारा फाइव, फाइव से होता है, नहीं, सिक्स, सिक्स से होता है, yes, twenty four equals to six multiply by four. अब देखिए यहाँ पर सिक्स मल्टीप्लाई बाई फोर और फोर मल्टीप्लाई बाई सिक्स, ये स्टेप जहां पर भी रिपीट हो जाए आप फैक्टर निकालने वहीं पर रोक दीजिए, क्योंकि आपको सारे factors मिल गए। अब इसके factors कौन कौन से हैं, इधर से काउंट करना स्टार्ट करेंगे। One two three four six. अब यहां से रिवर्स चलिए इस साइड में, फोर और सिक्स आपने पहले ही ले लिए, then eight twelve and twenty four, इतने इसके factors हैं ट्वेंटी फोर के। Factors of twenty four, one two three four six eight twelve and twenty four. Okay, इस तरीके से आपको सारे factors निकालने हैं। नेक्स्ट नंबर क्या है? फिफ्टीन। फिफ्टीन ऑब्वियसली वन तो सभी का फैक्टर है, वन मल्टीप्लाई बाई फिफ्टीन। टू से डिवाइड होता है फिफ्टीन, नो, थ्री से डिवाइड होता है, yes, fifteen equals to three multiply by five. Four से नहीं, फाइव से yes, five multiply by three. देखिए स्टेप रिपीट हो गया, फाइव मल्टीप्लाई बाई थ्री और थ्री मल्टीप्लाई बाई फाइव। बस आपको सारे factors मिल गए। कौन कौन से हैं? वन है, थ्री है, फाइव है, देन इधर काउंट करेंगे थ्री फाइव हो चुके हैं, लास्ट फैक्टर फिफ्टीन है। तो टोटल फैक्टर कौन कौन से हैं? One three five and fifteen. Next factors of twenty one. Twenty one किससे किससे डिवाइड होता है? वन ऑब्वियसली, टू से होता है, नहीं, थ्री से होता है, yes, three multiply by seven. Four से होता है, नहीं, फाइव से नहीं, सिक्स से नहीं, देन सेवन से। फिर देखिए स्टेप रिपीट हो गया आपका। Factors क्या हुए? One three seven and twenty one.
आपके factors of 21, 1, 3, 7 and 21। आपको डिविजिबिलिटी रूल्स आपको सारे आने चाहिए, किस किस नंबर से कौन कौन से नंबर डिवाइड होते हैं, उसके क्या रूल्स हैं, ये आपने पहले भी पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं तो मैं इस पे भी एक वीडियो अभी बनाऊंगा आगे, जिसमें आपको मेंटल मैथ से रिलेटेड डिविजिबिलिटी रूल और प्लस बड़े नंबर्स के फैक्टर कैसे निकालने हैं उसको भी मैं आपको इजी मेथड बताऊंगा। तो वो सब जानने के लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी दबा दीजिए ताकि आपको वीडियोस टाइम पे मिलते रहें। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Factor of 27, 1 का डी, 27 के factors सेम पैटर्न पे निकालेंगे। 1 है, 2 से डिवाइड नहीं होता है, 27 3 से होता है, 3 की टेबल में आता है, 3 मल्टीप्लाई बाई 9। नेक्स्ट 3 के बाद अगर आप देखते जाएंगे डिविजिबिलिटी रूल में तो किसी नंबर से 27 डिवाइड नहीं होता है, फिर 9 से होगा। यहाँ पे देखिए आपका स्टेप फिर से रिपीट हो गया, 9, 3 multiply by 9 and 9 multiply by 3। आपको factors मिल गए। फैक्टर कौन कौन से हैं? 1, 3, 9 एंड 27। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1 का ई फैक्टर ऑफ 12, 12 के factors निकालने हैं। 12 1 से डिवाइड होगा, 2 से डिवाइड होगा, 3 से डिवाइड होगा, 4 से डिवाइड होगा। स्टेप आपका यहाँ पे देखिए रिपीट हो गया, 3 मल्टीप्लाई बाई 4 और 4 मल्टीप्लाई बाई 3। Factors आपको सारे मिल गए, 1, 2, 3, 4। अब इधर काउंट करें तो 3 4 पहले ही आ गया, 6 एंड 12, सारे factors आपको मिल गए, 1 2 3 4 6 and 12। Okay, next factors of 20 same pattern पे निकालते हैं। 1 से डिवाइड होगा 20, 22 से भी डिवाइड होगा, then 4 से डिवाइड होगा, 5 से भी डिवाइड होगा।
Five.
स्टेप आपका रिपीट हो गया, factors आपके सारे निकल गए। Factors कौन कौन से हुए? 1 2 4 5 10 एंड 20। चलिए नेक्स्ट क्या है? 1 का जी factors ऑफ 18, 18 के सारे फैक्टर निकालने निकालने हैं हमें। 1 ऑब्वियसली 2 से डिवाइड होता है 18, यस। 3 से डिवाइड होता है, यस। 4 से नहीं होता है, 5 से नहीं होता है, then 6 से। स्टेप हमारा रिपीट हो गया, factors हमारे सारे मिल गए हैं। Factors नोट कर लेते हैं। Factors of 18, 1 2 3 6 9 and 18। इस सब इतने सारी एक्सरसाइज करने के बाद आपको factors बहुत कुछ क्लियर हो गए होंगे कैसे निकालने हैं। Factors ऑफ 23, 23 के फैक्टर देखते हैं। 23 1 से डिवाइड होता है, उसके बाद डिविजिबिलिटी रूल से देखेंगे तो 23 फिर किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होता है, 23 इटसेल्फ डिवाइड होगा, तो 23 मल्टीप्लाई बाई 1, तो 23 के factors कितने हैं? ओनली 2 factors हैं, 1 एंड 23।
Next factor of 36, 36 के फैक्टर निकालते हैं। 1 से डिवाइड होगा 36, 2 से भी डिवाइड होगा 36, 3 से भी डिवाइड होगा 36, 4 से भी डिवाइड होगा 36, 5 से नहीं होगा, देन 6 से होगा। देखिए 6 मल्टीप्लाई बाई 6, सेम नंबर से भी अगर मल्टीप्लाई हो रहे हैं दोनों नंबर तो भी आपको वहीं पर फैक्टराइजेशन अपना स्टॉप कर देना है, आपको सारे फैक्टर मिल गए। पहले हमने देखे थे स्टेप रिपीट हो रहे थे, यहाँ पर देखे नंबर्स रिपीट हो गए, नंबर्स रिपीट हो गए तो भी आपको सारे factors मिल गए। फैक्टर कौन कौन से हो गए नोट कर लीजिए, 1 2 3 4 6, फिर इस साइड के 9 12 18 एंड 36, सारे factors हमको 36 के मिल गए। Next question, write first 5 multiples of A B C. तीन नंबर्स दिए हुए हैं, इनके first 5 multiples. First 5 multiples मतलब आपको सिंपल उसकी 5 तक की टेबल से लिख देनी है। फर्स्ट मल्टीपल नंबर इटसेल्फ होता है, 5 मल्टीप्लाई बाई 1, फर्स्ट मल्टीपल क्या हो गया, 5 इटसेल्फ हो गया। Second 5 multiply by 2 10, third 5 multiply by 3 15, fourth 5 multiply by 4 20, fifth 5 multiply by 5 25। Simple उसकी टेबल है, आपको फर्स्ट 5 मल्टीपल लिखने हैं, 5 तक उसकी टेबल देख लीजिए। अब मल्टीपल्स हमारे क्या हो गए, 5 10 15 20 एंड 25। सेम इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन, 8 के हमें 5 मल्टीपल्स लिखने हैं, 8 की टेबल लिख लीजिए। कौन कौन से मल्टीपल्स हैं 8 के first 5, 8 16 24 32 and 40। Next question, five, first 5 multiples of 9, 9 की टेबल देखते हैं क्या है, 9 18 27 36 एंड 45, ये हमें मल्टीपल्स मिल गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैच कराना, match the items in column 1 with the items in column 2। Column 1 में कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, कॉमन कॉलम 2 में उनका दिया हुआ वो मल्टीपल्स हैं या factors हैं। देखते हैं पहला क्या है, फर्स्ट नंबर क्या है, 35। 35 अब इधर से मैच कराने की कोशिश कीजिए, किससे होगा, मल्टीपल ऑफ 8 है 35, 8 की टेबल में आता है नहीं। मल्टीपल ऑफ 7 है, यस 7 की टेबल में आता है।
हाँ।
तो 35 हमारा किससे मैच हो गया, मल्टीपल ऑफ 7 से।
सेवन।
15, 15 को इधर देखते हैं, मल्टीपल ऑफ 8 है नहीं। मल्टीपल ऑफ 70 15 नहीं। Factor of 50, factor of 30, 30 का फैक्टर है, 15 टू ज़ा 30 होता है। ओके, देन हमारा 15 जो है Factor of 30 हो गया। नेक्स्ट क्या है? 16। 16 के लिए इधर देखते हैं, Multiple of 8 है, यस, एट टू ज़ा सिक्सटीन।
Multiple of 8.
नेक्स्ट क्या है? 20। 20 किससे मैच हो रहा है? Multiple of 70 है, नहीं।
Factor of 20.
Factor of 50 है, नहीं। Factor of 20, factor देखिए नंबर इटसेल्फ होता ही है, तो 20 हमारा Factor of 20 से मैच हो गया। लास्ट नंबर क्या है? 25। इधर column, Column 2 में आपके एक, एक ऑप्शन एक्स्ट्रा दिया हुआ है, ठीक है, वरना तो आप बचा हुआ भी मैच करा सकते थे।
Factor of 50.
अब 25 किससे, Multiple of 70 है या Factor of 50?
Factor of 50.
Factor of 50, तो ये इससे मैच हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Find all the multiples of 9 up to 100। 9 के मल्टीपल्स आपको लिखने हैं अप टू 100, 100 के अंदर जो आते हैं। 9 की टेबल सिंपली लिखते चले जाइए, जब 100 तक के अंदर तक की टेबल लिख लीजिए। देखिए 9 की टेबल आपने नाइन टेन ज़ा नाइन्टी तक लिख ली, उसके बाद 9 को 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 99, अप टू 100 में ये आपका लास्ट मल्टीपल होगा। इसके ऊपर चले जाएंगे तो वो 100 से ऊपर हो जाएगा। तो 9 के मल्टीपल्स क्या हो गए? 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90 and last ninety one, sorry, 99।
99.
Okay, तो ये हमारे इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन था। इसी के साथ एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट, अ, वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। ओके, Bye बच्चों।
Bye friends.